Hello dear student, education with Poonam ma'am channel में आपका स्वागत है। हम डिस्कस कर रहे थे rajasthanhistory and art and culture की मोस्ट इम्पोर्टेंट topic. आज का जो हमारा topic है वो चित्रकला है और इस लेक्चर के अंदर हम चित्रकला से संबंधित जो मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है उन क्वेश्चनों को डिस्कस करेंगे। तो चलिए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो है किशनगढ़ शैली का प्रसिद्ध चित्रकार था। तो जो किशनगढ़ शैली है उसका प्रसिद्ध चित्रकार कौन था? ऑप्शन है नागरीदास, रामलाल, अली राजा, हसन। किशनगढ़ शैली का प्रसिद्ध चित्रकार था, इसका जो राइट आंसर है वो है नागरीदास। नेक्स्ट क्वेश्चन है बनी ठनी पेंटिंग संबंधित है। तो जो बनी ठनी पेंटिंग है वो किससे संबंधित है? अलवर शैली से, जयपुर शैली से, किशनगढ़ अजमेर शैली से या जोधपुर शैली से? बनी ठनी पेंटिंग है वो संबंधित है, इसका जो राइट आंसर है वो है किशनगढ़ अजमेर शैली से। नेक्स्ट क्वेश्चन है किशन शासक किस शासक के काल में किशनगढ़ चित्रकला शैली अपने चरम सीमा पर थी? ऑप्शन है राजा नागरीदास, महाराजा अनूप सिंह, राव सुरजन सिंह, राजा प्रताप सिंह। किस शासक के काल में किशनगढ़ चित्रकला शैली अपने चरम सीमा पर थी? राइट आंसर है राजा नागरीदास। नेक्स्ट क्वेश्चन है बनी ठनी चित्रकारी सावंत सिंह के समय किसके द्वारा बनाई गई? ऑप्शन है अहमद शाह, बदरुद्दीन तैयब, निहाल चंद, केसर चंद। बनी ठनी चित्रकला चित्रकारी सावंत सिंह के समय किसके द्वारा बनाई गई? राइट आंसर है निहाल चंद। नेक्स्ट क्वेश्चन है सन 1973 में भारत सरकार द्वारा राजस्थानी चित्रकारी की किस चित्र पर स्मरणीय डाक टिकट जारी किया गया? ऑप्शन है राग रागिनी, बनी ठनी, बारामासा, पिछवाई। सन 1973 में भारत सरकार द्वारा राजस्थानी चित्रकारी की किस चित्र पर स्मरणीय डाक टिकट जारी किया गया? राइट आंसर है बनी ठनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्न में से किसका चित्रण कपड़े पर नहीं किया जाता? ऑप्शन है फड़, पिछवाई, पाने, पटचित्र। निम्न में से किसका चित्रण कपड़े पर नहीं किया जाता? राइट आंसर है पाने। नेक्स्ट क्वेश्चन, कलीला दमना है। जो कलीला दमना है वो क्या है? इंदिरा गांधी नहर की दो शाखाओं के नाम, मेवाड़ शैली की कहानी के दो पात्रों के नाम, दो प्रसिद्ध शायरों के नाम, अजमेर दरगाह की दंगों के नाम। गलीला दमना क्या है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है मेवाड़ शैली की कहानी के दो पात्रों के नाम। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाथ द्वारा शैली के पेंटिंग्स को सामान्यतः कहा जाता है।
ऑप्शन है लहरिया, बड़ी ठणी, पिछवाई, रसमाला। नाथद्वारा शैली के पेंटिंग्स को सामान्यतः क्या कहा जाता है? राइट आंसर है पिछवाई। नेक्स्ट क्वेश्चन, पिछवाई कलाकृतियों में बने चित्र अद्भुत किए गए हैं। तो जो पिछवाई कलाकृतियां हैं वो जो चित्र हैं वो कहाँ से लिए गए हैं? महाभारत से, रामायण से, भगवान कृष्ण के जीवन से, राजपूत राजाओं के जीवन से। पिछवाई कलाकृतियों में बने चित्र कहाँ से लिए गए हैं? राइट आंसर है भगवान कृष्ण के जीवन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जमुनालाल छोटेलाल बक्साराम व नंदलाल चित्रकला की किस शैली से संबंध है? ऑप्शन है झालावाड़ शैली, अलवर शैली, बीकानेर शैली, मारवाड़ शैली। जमुनालाल दास, छोटेलाल, बक्साराम व नंदलाल चित्रकला की किस शैली से संबंधित है? राइट आंसर है अलवर शैली से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चित्रकला की अपभ्रंश शैली का नवीन रूप राजस्थान में सर्वप्रथम देखने को मिलता है। हाड़ौती शैली, मेवाड़ शैली, मारवाड़ शैली, किशनगढ़ शैली। चित्रकला की अपभ्रंश शैली का नवीन रूप राजस्थान में सर्वप्रथम देखने को मिलता है। कौन सी शैली में देखने को मिलता है? राइट आंसर है मेवाड़ शैली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामा, नाथा, छज्जू और सेफू चित्रकला की किस शैली से संबंधित चित्रकार हैं? ऑप्शन है अलवर शैली, जोधपुर शैली, मेवाड़ शैली, जयपुर शैली। रामा, नाथा, छज्जू और सेफू चित्रकला की किस शैली से संबंधित चित्रकार हैं? राइट आंसर है जोधपुर शैली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में आधुनिक चित्रकला का प्रारंभ करने वाले थे। ऑप्शन है Govind Narayan, master Kundan Lal Mistry, C S Valentine, Ram Gopal Vijayvargiya. Rajasthan में आधुनिक चित्रकला का प्रारंभ करने वाले कौन थे? राइट आंसर है master Kundan Lal Mistry. Next question है, राजस्थानी चित्रशैली विशुद्ध रूप से भारतीय है, ऐसा किसने कहा है? Lawrence Williams, Patrick Lawrence, Sodric Khan, Manohar Swami. Rajasthani चित्रशैली विशुद्ध रूप से भारतीय है, ऐसा किसने कहा है? राइट आंसर है सोड्रिक खां। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चित्रकला में राजस्थानी शैली की उद्गम किससे माना जाता है? ऑप्शन है पाल शैली, गुजरात शैली, अपभ्रंश, गुलेट शैली। चित्रकला में राजस्थानी शैली की उद्गम किससे माना जाता है? राइट आंसर है अपभ्रंश। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थानी चित्रकला का सबसे पहले वैज्ञानिक विभाजन किसने किया? ऑप्शन है राणा कुंभा ने, आनंद कुमार स्वामी ने, राम गोपाल विजयवर्गीय ने, नागरीदास ने। राजस्थानी चित्रकला का सबसे पहले वैज्ञानिक विभाजन है वो किसने किया? राइट आंसर है राम गोपाल विजयवर्गीय ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जयपुर राज्य के कारखाने का नाम जहां कलाकार चित्र और लघु चित्र बनाते हैं। ऑप्शन है तोशाखाना, सूतरखाना, सूरत खाना या ज्वार खाना। जयपुर राज्य के कारखाने का नाम जहां कलाकार चित्र और लघु चित्र बनाते हैं उसका जो नाम है वो है सूरत खाना। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी चित्रकला शैली जयपुर और दिल्ली शैली के मिश्रण से बनी है? ऑप्शन है बूंदी, जयपुर, जोधपुर, अलवर। कौन सी चित्रकला शैली जयपुर और दिल्ली शैली के मिश्रण से बनी है? राइट आंसर है अलवर शैली। डियर स्टूडेंट्स, ये थे हमारे आज के मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। आपको ये क्वेश्चन कैसे लगे कमेंट करके ज़रूर बताएं। एजुकेशन विद POONAM Mam को सब्सक्राइब कीजिए जिससे आपको और भी महत्वपूर्ण लेक्चर है वो मिल सके। आज के लिए इतना ही। Thank you.